दोस्तों, ये वीडियो Milkomore Pashu aahar द्वारा प्रायोजित है। दोस्तों, अगर आप कम बजट में डेयरी फार्मिंग शुरू करना चाहते हैं तो आप ये वीडियो ज़रूर देखें। आज मैं हूँ दिल्ली के एक डेयरी फार्म पे और आप देखिए बहुत कम बजट में यहाँ पर डेयरी फार्म चल रहा है और काफ़ी अच्छे मुनाफे में। आपको पूरा दिखाएगा शेड। देखिए उधर तो ओपन रखा गया है गायों को खुला छोड़ने के लिए और इधर एक सस्ता टिकाऊ शेड बनाया गया है, बहुत सस्ता टीन का। आप देखिए टीन की चादर लगाई गई है, मुश्किल से चालीस पचास हज़ार रुपये में ये शेड तैयार किया गया है। और इधर बांस लगा के एक बाड़ा बना दिया गया है गायों को खुला छोड़ने के लिए, जिससे उन्हें आराम भी मिलेगा। और जब खाना खाना हो तो इधर एक टेम्परेरी शेड में आपको ले आए। तो जो इसके ओनर है उनसे भी हम बात करेंगे कि किस तरह से वो दिल्ली में जो है डेयरी फार्म चला रहे हैं, क्या उनको रेट मिल रहा है दूध का और क्या उनको प्रॉफिट हो पा रहा है। तो डेयरी फार्मिंग के कुछ जो आम सवाल हैं उन पर बात करेंगे, कैसे आप कम बजट में कम खर्च में एक पशुपालन कर सकते हैं, डेयरी फार्मिंग कर सकते हैं और अच्छा मुनाफा आप कमा सकते हैं।
नमस्कार किसान भाइयों, मैं आशीष गोयल। बेसिकली मैं कंस्ट्रक्शन लाइन में हूँ, लेकिन ये था कि अपना हमने घर में बचपन से हमने गाय का ही दूध पिया है। हमारे दादाजी वगैरह गाय पाला करते थे, तो यहाँ जब शहर में आए तो हमने अपना अपने लिए दो गाय से शुरू किया था, जो आज के बढ़ के हमारा करीब तीस गाय हम पे हो गई हैं।
ठीक है सर, जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ आपना जो शेड है, काफ़ी लोग शेड बनाते हैं, काफ़ी पैसा लगा देते हैं, लेकिन आपने काफ़ी सस्ता टिकाऊ शेड बनाया हुआ है, तो ये आइडिया कैसा है आपको?
हाँ, ये आइडिया ये है कि जो पुराने थे, हम हम कोशिश करता हूँ मैं पुराने जो कंसेप्ट थे हमारे जो बड़े बूढ़े यूज़ करते थे, हम उसको फॉलो करें। जिस जैसे जैसे मॉडर्नाइज होते जा रहे हैं उस चीज़ में परेशानियाँ ज़्यादा हैं, फ़ायदे तो हैं लेकिन परेशानी भी हैं, तो इसलिए हमने ये था सस्ता टिकाऊ रहे अपना, वो ज़्यादा बढ़िया।
ठीक है, अभी आपके पास कितनी गायें हैं और मिल्क प्रोडक्शन कितना हो रहा है आपका?
करीब मेरे पे अभी तीस गायें हैं और मिल्क प्रोडक्शन मेरा around two hundred litre per day per day का हो रहा है।
ठीक है, गाय भी है भैंस भी साथ में रखते हो आप?
नहीं, केवल गाय का तो दूध देते हैं।
ठीक है, आपने जो फ़िलहाल शेड बनाया हुआ है कितने बाई कितने में शेड है आपका?
ये तो करीब मेरा काफ़ी तीन बीघा एरिया है जिसमें शेड बने हुए हैं, अलग अलग तरह के शेड हैं। एक हमने पूरा कवर्ड बना रखा है ब्रिक का और एक ये अपना पीछे जो आप देख रहे हैं ओपन शेड है।
ओपन शेड है, तो इनको मतलब जो दूध निकालना होता हो तो तब यहाँ पे लाते होगे आप?
हाँ, नहीं, नॉर्मली होता है कि जब हम जब सानी करते हैं, जब खाना का टाइम होता है तो उनको यहाँ बांध देते हैं, बाकी टाइम हमारे पीछे खुला एरिया उसमें रहती हैं गायें। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि जब खुले में उसमें पेड़ की भी छाया की भी फैसिलिटी है, धूप की भी है, जहाँ जहाँ से मर्जी चाहे गाय अपना उस हिसाब से रहे।
दोस्तों, ये वीडियो Milkomore Pashu aahar द्वारा प्रायोजित है। जैसे कि हमारे किसान भाई पशुपालक भाई चाहते हैं कि उनकी गाय और भैंस ज़्यादा दूध दे, सैंपल भी ज़्यादा आए। जैसा कि आप जानते हैं कि Milkomore उत्तर भारत का नंबर वन पशु आहार है। इसे खिलाने से आपके पशु के दूध की मात्रा और गुणवत्ता में वृद्धि होती है। दूध का फैट और एस एन एफ बेहतर होने से आपको दूध का अच्छा मूल्य मिलता है। पशु सही समय पर गाभिन होता है और बीमार भी नहीं पड़ता। Milkomore Pashu aahar में vitamin, mineral, toxin, binder, acid buffer आदि मिलते हैं, जिससे पशु को प्रोटीन और ऊर्जा मिलती है। इसे खिलाने से 30 मिनट पहले भिगोए और सूखे और हरे चारे के साथ अपने पशु को खिलाए।
ऐसा आप दिन में दो बार करें। फ़ीड की मात्रा का अनुमान लगाने के लिए दो किलो पशु के शरीर के रख रखाव के लिए और आधा किलो प्रति लीटर दूध उत्पादन पर दे। इसके अलावा Milkomore के पास विभिन्न प्रकार के जो है पशु आहार उपलब्ध है। इन्हें मंगाने के लिए आप वीडियो में दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं और बाकी जानकारी भी ले सकते हैं। जैसे कि आपका फार्म जो है एकदम दिल्ली के पास में है, दिल्ली लगता है यहाँ पे?
N C R
NCR लगता है। तो आपको यहाँ पे गाय के दूध का रेट क्या मिल रहा होगा एक लीटर का?
वह हम जो बेच रहे हैं fifty seven rupees पर लीटर बेच रहे हैं।
सत्तावन जा रहा है।
हाँ।
बाकी सब चीज़ यहाँ पे चारा वगैरह सब खरीदना पड़ता है।
खरीदना पड़ता है।
जैसे मैं देख पा रहा हूँ ये आपका शेड है, इसे इसको बनाने में कितना खर्चा आ गया होगा एक टेम्प्रेरी शेड को बनाने में?
इसका तो आइडिया लगभग मेरा को लगता है, असल में जो मेरे पर वेस्टेज मटेरियल वो मटेरियल पड़ा हुआ था मैंने उसी को यूज़ किया है, तो इसमें बहुत ज़्यादा खर्चा तो नहीं आया, मेरे करीब पंद्रह बीस हज़ार रुपये खर्चा आया है इसमें, क्योंकि मटेरियल वगैरह मेरे पाइप वगैरह शीट वगैरह थी मेरे पे ऑलरेडी।
मतलब तीस हज़ार में शेड ओके हो गया।
हो गया हो गया।
तो एक मतलब आपने जो पैसा खर्च करा वो अपने एनिमल्स पे खर्च करा है, आप क्योंकि आपको दूध लेना है।
हाँ। बेसिकली हाँ हाँ हम खाने पीने पे ज़्यादा खर्च करते हैं बजाय कि इंफ्रास्ट्रक्चर पे कि, कि गाय को फैसिलिटी जाए।
हम्म, हाँ
हम कोशिश ये करते हैं गाय को दवाइयाँ कम से कम देनी पड़े। कोशिश मैं ये करता हूँ कि अपना जो देसी इलाज है उसी से पहले ट्रीटमेंट किया जाए, जब ज़्यादा ज़रूरी होती है तब हम डॉक्टर्स वगैरह को यूज़ करते हैं।
ठीक है। एक चीज़ और बताइए सर, मान लिया कोई किसान अगर डेयरी फ़ार्मिंग शुरू करे तो वो किन बातों का ध्यान रखे, क्या क्या दिक्कतें उसको आ सकती है जो आपको आई हो?
बट दिक्कतें मेनली तो पशुओं को साफ़ सफाई की बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अपना शेड क्लीन रहना चाहिए, क्योंकि जब बीमारी आती है तो वो ज़्यादा सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम थनैला की एक प्रॉब्लम है गायों में जो होती है, वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करती है बरसात के टाइम पे। अगर गाय स्वस्थ रहें, स्ट्रेस फ्री रहें तो उसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन हाँ, ये ट्वेंटी फोर आवर्स की ड्यूटी है, ऐसा नहीं कि आपने गाय पाल ली और आप प्रोडक्शन ले सकते हैं।
जैसे आपका सर ये शेड है, इसमें पैंतीस गायें आ जाती है आराम से,
नहीं, इसमें मेरे करीब आती हैं पच्चीस गाय आती हैं इसमें, क्योंकि बच्चे भी बांध रहे हैं और पंद्रह गाय हम दूसरे शेड में डाल लगाते हैं।
बाकी सबका मिल्क आप मशीन से निकालते हैं?
नाइन्टी परसेंट मशीन से निकलता है, कुछ गायें जो नहीं निकलवाती वो हम हाथ से निकालते हैं।
मशीन से नहीं।